नमस्कार, मैं आपका अपना भाई Adv Naarender K Rana। मैं आपके साथ एक बात आज साझा करना चाह रहा हूं इस वीडियो के माध्यम से। अभी जो है उत्तर प्रदेश की सरकार में कुछ मंत्री शामिल हुए एनडीए के घटक दल, जिनमें एक ओम प्रकाश rajbhar भी मंत्री पद की शपथ ले बैठे। चर्चा का विषय ये है कि ऐसी क्या मजबूरी एनडीए की हो गई जो ओम प्रकाश rajbhar को मंत्रिमंडल में एनडीए में शामिल करना पड़ा। इसका सीधा सा एक मतलब निकलता है, माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ओम प्रकाश rajbhar जैसे दुष्ट जनों के फेवर में नहीं, उनको इतना मजबूर कर दिया गया बीजेपी के कुछ बड़े नेताओं के द्वारा, चाहे वो प्रधानमंत्री हो या गृह मंत्री हो या कोई अन्य नेता, क्योंकि अभी लोकसभा चुनाव है तो माननीय योगी आदित्यनाथ भी अड़ब रवैया अपना अपने शीर्ष नेताओं के प्रति नहीं अपनाए हुए हैं, इसलिए उनकी बात मान करके माननीय योगी आदित्यनाथ जी ने यह फैसला लिया कि ओम प्रकाश rajbhar को भी मंत्री पद की शपथ दिला दी। मैं आपको बताता चलूं कि ये वही ओम प्रकाश rajbhar है जो पानी पी पी के हमारे पूर्वज, हमारे भगवान श्री राम को गाली देता था, राम राज्य की बीजेपी की स्थापना को झुटलाता था, बुरा भला बोलता था। आपको बता दूं कि एक बार यूट्यूब पर एक बयान मैंने इनका देखा था कि ओम प्रकाश rajbhar ने कहा था कि हमें राम राज नहीं चाहिए, हमें तो अंबेडकर राज चाहिए। इस बात को दोहराते दोहराते वो श्री राम को भी गालियां दे गए, गालीनुमा शब्दों का उपयोग किया, राम राज में जातिवाद का जिक्र कर दिया, जबकि उसमें वर्णवाद भी नहीं था। जातिवाद तो सौ सौ कोसों की दूर की बात है। देखिए, इस, मैं बीजेपी की बुराई नहीं करना चाहता, ना कर रहा हूं। मैं खुद भी बीजेपी से जुड़ा हुआ साधारण सा कार्यकर्ता हूं।
लेकिन एथिक्स की राजनीति माननीय योगी आदित्यनाथ जी करते हैं, सभी को पता है। लेकिन ऐसी भी क्या मजबूरी हुई, ये विचार करने की बात है कि ओम प्रकाश rajbhar को मंत्री बनाया गया। ये वही ओम प्रकाश rajbhar है जिसकी पार्टी का एक नेता, एक विधायक अतीक अहमद का लड़का है। अतीक अहमद का लड़का उसी अतीक अहमद का जिस अतीक अहमद को माननीय योगी आदित्यनाथ ने खत्म करने की बात कही थी, बदमाशी को खत्म करने की बात कही थी, गुंडई को खत्म करने की बात कही थी, असामाजिक तत्वों को खत्म करने की बात कही थी, उस ही अतीक अहमद का लड़का ओम प्रकाश rajbhar की पार्टी से एमएलए है। और आज ओम प्रकाश rajbhar की वही पार्टी एनडीए का घटक दल बन गया और सरकार में शामिल हो गया और खुद मंत्री पद की शपथ ले बैठा। वही ओम प्रकाश rajbhar जो समय पड़ने पे कितना भी नीचे गिर सकता है और किसी के बारे में, बारे में भी अनाब शनाब कभी भी बोल सकता है। ये माननीय योगी आदित्यनाथ को भी गालियां देता था, ये हमारे वरिष्ठ नेता माननीय श्री राजनाथ को भी गालियां देता था। और जिस समाज से मैं आता हूं, मैं उस समाज के अपने सभी नेताओं का बड़ा सम्मान करता हूं, चाहे वो योगी आदित्यनाथ हों, चाहे राजनाथ हों, डॉक्टर रमन सिंह हों या कोई और भी अन्य नेता, अनुराग ठाकुर हों या कोई भी। ये खासकर मेरे समाज के खिलाफ हमेशा जहर उगलता रहा। योगी आदित्यनाथ को भी इसने गालियां दी, ओपी rajbhar ने, राजनाथ सिंह को भी इसने गालियां दी। ऐसा कोई राजपूत नेता नहीं जिसको इसने कभी गालियां नहीं दी। ऐसा कोई राजनीतिक दल नहीं जिसका ये सगा हो। ये हर किसी से मलाई खाने के टाइम में सरकार में शामिल हो जाता है, ब्लैकमेलिंग की राजनीति करता है, मंत्री बन के अब ये मलाई चाटेगा। कुछ दिन बाद मैं दिखाऊंगा आपको, ये हमारी पार्टी को फिर गालियां देगा। मेन बात यह है कि ओम प्रकाश rajbhar को माननीय योगी आदित्यनाथ जी कभी भी मंत्री बनाकर राजी नहीं थे। ये बड़ा उन पे प्रेशर बनाया गया होगा जब उन्होंने इनको, अ, उत्तर प्रदेश सरकार में शामिल किया। मैं आपको बता दूं कि ओम प्रकाश rajbhar को एनडीए में शामिल करना, सरकार में शामिल करना, उत्तर प्रदेश में मंत्री बनाना, ये बीजेपी की बड़ी गलतियों में से एक गलती है। ऐसा मुझे, ये मेरा पर्सनल विचार है, मुझे ऐसा लगता है, क्योंकि मैं एक राजनीतिक विश्लेषक के तौर पे ये बात देख पा रहा हूँ कि ऐसी क्या मजबूरी भारतीय जनता पार्टी की है कि ऐसा उनको ये कदम उठाना पड़ा। क्योंकि मेरा ये सुझाव है कि हमारे शीर्ष नेताओं को अपने इस विचार, अपने इस फैसले पर विचार करना चाहिए कि आप 80 की 80 सीटें उत्तर प्रदेश में लोकसभा की जीत रहे हैं। और मैं बता दूँ कि हमारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी हरियाणा में भी 10 की 10 सीटें जीत रही है और असलियत में 400 पार सीटें पूरे देश में इस 2024 के आने वाले लोकसभा चुनाव में जीत रही है। तो फिर ये छोटे-छोटे फैसले सही लेने चाहिए। ओम प्रकाश rajbhar जैसे लोगों को सरकार में शामिल कर कर सत्ता पर काबिज नहीं करने देना चाहिए। मेरी अपने शीर्ष नेताओं से ये अपील है कि इस फैसले पर विचार करें। माननीय योगी आदित्यनाथ जैसी सरकार पूरे भारतवर्ष के अंदर किसी भी राज्य में नहीं चल रही, जितनी अच्छी सरकार माननीय योगी आदित्यनाथ की उत्तर प्रदेश में चल रही है। ये 400 पार तो पूरे उत्तर प्रदेश में 2024 के अंदर लोकसभा की सीट आएँगी ही आएँगी, उसमें 50% माननीय योगी जैसे नेताओं की वजह से मोदी जी के बाद इस कारणवश 400 प्लस सीटें लोकसभा की आएँगी 2024 के चुनाव में। और मैं आपको बताता चलूं अंत में, उत्तर प्रदेश में जब भी विधानसभा के चुनाव होंगे, उत्तर प्रदेश में पूर्ण बहुमत की सरकार तीसरी बार माननीय योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में 100% बनेगी। तो मेरा एक सुझाव है, आप सभी विचार कीजिए कि ओम प्रकाश rajbhar की पुरानी कुरीतियों को देखिए, इसने कहाँ किस पर इल्जाम नहीं लगाए। साबर-, साबरमती की जेल में जब उस बदमाश से, उस गैंगस्टर से मिलने के लिए इसने माननीय राजनाथ सिंह पर इल्जाम लगाया, आ, आ, माननीय योगी आदित्यनाथ पर इल्जाम लगाए और बीजेपी को पानी पी पी के गालियाँ देता था। राम राज की इसने हँसी उड़ाई, भगवान राम के बारे में इसने अपशब्द कहे। कोई भी हिंदू, कोई भी सनातनी, कोई भी भारतीय जनता पार्टी की रीढ़ की हड्डी कहे जाने वाले निचले स्तर के कार्यकर्ता इस ओम प्रकाश rajbhar को देख के राजी नहीं है। मैं अपनी भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेताओं को ये निवेदन करना चाहता हूँ कि इस फैसले पर विचार करना चाहिए और ओम प्रकाश rajbhar को अपनी औकात में रखना चाहिए। आप सभी ने मेरी बात सुनी। अगर आप मेरी बात से सहमत हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करें। आप सभी का धन्यवाद। आप सभी को सादर नमन। धन्यवाद।